प्यारे विद्यार्थियों, ईमेल राइटिंग का हम क्वेश्चन नंबर पाँच देख रहे हैं। इससे पहले चार क्वेश्चंस मैं आपको कंप्लीट करा चुका हूँ, जिसमें ईमेल राइटिंग के चार क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बताए गए हैं। ये पांचवा और अंतिम क्वेश्चन है ईमेल राइटिंग का। इसके बाद में हम दूसरी वीडियो जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की आपकी डाल देंगे। इससे पहले मैं कि आपको ये ईमेल राइटिंग बताऊँ, ये आपको लिखना है ईमेल राइटिंग एडिटर को। और इससे पहले मैंने जो आपको तीन ईमेल आईडी जो है आपको ईमेल राइटिंग जो है वो प्रिंसिपल को लिखने के लिए बताए हैं और एक आपका हिंदुस्तान टाइम्स को लिखने का बताया है। और यहाँ पर हम जो है एक और ईमेल लिखेंगे, इसको समझेंगे कैसे लिखते हैं। इससे पहले आपके विजुअल एड्स के वीडियो बना दिए गए हैं, इन विजुअल एड्स को ज़रूर देख लेना। एक पर्यावरण यानी कि प्लांटेशन ऑफ ट्री के ऊपर है, सेव ट्री के ऊपर है, एक है आपका कोरोना वायरस के ऊपर और एक है आपका ट्रैफिक सिग्नल के ऊपर, एक है महात्मा गांधी के ऊपर। चार वीडियो विजुअल एड्स है जो 25 नंबर क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन नंबर 25 जो होगा आपके पेपर का, एग्जाम पेपर का, बोर्ड एग्जाम पेपर का, उसमें यही विजुअल एड्स के क्वेश्चन आते हैं। और तेईस नंबर जो क्वेश्चन होता है उसमें आएगा आपका ईमेल राइटिंग का, जो कि आप यहाँ पे देखेंगे अभी पांचवा क्वेश्चन। और इससे पहले चार ईमेल ईमेल राइटिंग के क्वेश्चंस करा चुका हूँ। चार नंबर इससे मिलेंगे, चार नंबर इससे मिलेंगे, यानी कि आठ नंबर आपके इस तरह से यहाँ पे पक्के हो जाएंगे। और बाकी आपके बोर्ड ने जो मॉडल पेपर्स जारी किए हैं इनको ज़रूर देखिएगा। Rajasthan Board के सभी मॉडल पेपर्स जारी कर दिए हैं बोर्ड ने काफ़ी समय पहले, आपने ध्यान नहीं दिया होगा, आपके स्कूल वालों ने पता नहीं आपको बताए हैं नहीं बताए हैं। मैथ्स का मॉडल पेपर, साइंस का, इंग्लिश का, सोशल साइंस, हिंदी और संस्कृत, ये सारे मॉडल पेपर्स आपके कंप्लीट मैंने सॉल्व करवा दिए हैं। पूरे यूट्यूब पे कहीं भी ये सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, इसी चैनल पे अवेलेबल है ये, तो इनके आंसर्स आप देख सकते हैं। अगर आपके पास मॉडल पेपर नहीं है तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। उन मॉडल पेपर्स की लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर ये सारे मॉडल पेपर्स आपको मिल जाएंगे। और इन मॉडल पेपर्स के आंसर्स देखने के लिए आपको ये वीडियोस देखने पड़ेंगे जो कि प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। और इनके प्लेलिस्ट में जो वीडियो हैं इसमें आपको इनके पीडीएफ भी मिलेंगे सॉल्यूशन के साथ में। तो अगर आपको जो भी चाहिए वो चीज़, हर चीज़ अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाने की आवश्यकता है। बाकी आपको कुछ भी यहाँ पर देखने को ऐसा चीज़ नहीं मिलेगा जो आपके एग्जाम में आपकी मदद ना करे। तो यहाँ पर हम चलते हैं इस क्वेश्चन के Solution की तरफ। तो पांचवा जो क्वेश्चन पूछा गया है, you are Preeti of class tenth of your school, write an email letter to the editor of your school magazine to include students column to publish the views of best students of the school about educational success. और यहाँ पर जो है ईमेल एड्रेस आपको दिया गया है। तो ठीक है, अब चलते हैं हम इसको लिखना कैसे। सबसे पहले लिखने के लिए हमें इसके सब्जेक्ट से स्टार्ट करना होता है, जो कि हमारे को सब्जेक्ट इस क्वेश्चन पेपर में दिया होता है। और हमारा सबसे पहले लेटर में जो है टू आता है, उसके बाद में सीसी आता है, बीसीसी आता है, फिर सब्जेक्ट आता है। ये चार चीज़ें इसी तरह से आपको लिखनी है। ठीक है, चार कॉलम बनाने लेने हैं आपको, इस तरह से खाने बना लेने हैं। टू के सामने आपको जो ईमेल एड्रेस है वो लिखना होता है, तो जो भी ईमेल एड्रेस दिया जाता है उसको आप ईमेल एड्रेस को लिखोगे। ठीक है, ईमेल एड्रेस के बाद में यहाँ पे ईमेल एड्रेस के बाद में आपको सीसी और बीसीसी इन दोनों को ब्लैंक छोड़ना है, इसमें कुछ भी नहीं लिखना कभी भी। इसके बाद में सब्जेक्ट में जब आएंगे तो सब्जेक्ट में यहाँ क्या पूछा जा रहा है कि आपको पब्लिश करना है व्यूज़ ऑफ बेस्ट स्टूडेंट, यानी कि आपको इंक्लूड क्या करना है, तो editor to the magazine include student column, यानी कि हमारा जो सब्जेक्ट है स्टूडेंट कॉलम को इंक्लूड करना है इसमें, स्कूल के मैगजीन में। स्कूल मैगजीन में हमें स्टूडेंट इंक्लूड करना है, स्टूडेंट कॉलम को। तो ये हम लिख देंगे for including student column in school magazine, ठीक है। ये हो गया हमारा सब्जेक्ट। अब इसके नीचे हम इस सब्जेक्ट के आंसर को लिखेंगे। अब आंसर को लिखने से पहले इसको आंसर को हिंदी में समझते हैं कि हम लिखेंगे क्या। डियर सर मैडम तो हमेशा रहेगा ही रहेगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पर। देखिए, मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ कि हमारे स्कूल पत्रिका में छात्र कॉलम नहीं है, स्कूल मैगजीन में स्टूडेंट कॉलम नहीं है, ठीक है। इसलिए कई प्रतिभाशाली छात्र जिनके पास अच्छा लेखन कौशल है, उन्हें अपने कौशल में सुधार करने के लिए मंच नहीं मिल रहा है। सर्वश्रेष्ठ के विचारों को प्रकाशित करने के लिए कृपया स्कूल पत्रिका में छात्र के कॉलम को शामिल करें। यह छात्र को उनकी शैक्षिक सफलता के लिए मदद करेगा, यह बाकी छात्रों को भी प्रेरित करेगा। बस इतना हमें इसको इंग्लिश में लिख देना है। अब चलिए इसको इंग्लिश में लिखते हैं, ठीक है। बाकी आप अपने सारे model papers, question papers playlist में जाइए, वहाँ पे देखिए। अगर आप कुछ भेजना चाहते हैं, कोई भी क्वेश्चन पेपर जो प्री बोर्ड आपके हुए हैं, अर्धवार्षिक हुए हैं, जिस भी ज़िले से भेजना चाहते हैं, इस व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। और अपना नाम या फिर अपना ज़िला ज़रूर मेंशन करें। नाम ना मेंशन करें पर कम से कम ज़िला ज़रूर मेंशन करें। आपको प्लेलिस्ट ज़रूर विजिट करनी है। प्लेलिस्ट में वो सब कुछ है जो आपको इस एग्ज़ाम में Toppers की लिस्ट में शामिल कर सकता है आपके 2022 में। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे जो हमने हिंदी में यहाँ पढ़ा, इसी को हम इंग्लिश में यहाँ कन्वर्ट करके लिखेंगे। Sir, I would like to draw your kind attention that our school magazine do not have student column. So several talented students who have good writing skills are not getting platform to improve their skills. Please include students column in school magazine to publish the views of the best. It will help the student for their educational success. It will also motivate the rest of the student. बाकी बच्चों को भी प्रोत्साहित करेगा, ठीक है, प्रेरित करेगा। यही चीज़ हमने हिंदी में पढ़ी, यही चीज़ हमने इंग्लिश में लिख दी। इसके बाद में थैंकिंग यू ज़रूर लिखेंगे आप, यूअर्स ट्रूली या यूअर्स ओबिडेंटली लिखेंगे आप। उसके बाद में आपको जो क्वेश्चन में नाम दिया जाएगा उसको आप यूज़ कर देंगे, जो कि यहाँ पे दिया गया है प्रीति, तो आप प्रीति नाम लिख देंगे। प्रीतम लिखा होता तो प्रीतम लिख देते, और अगर कोई और नाम मोहित लिखा होता तो मोहित भी कर देते। तो जो नाम आपको दिया जाएगा वही करना। अगर आपको नाम नहीं दिया जाता है तो फिर आप अपने मर्जी से कोई भी नाम यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ईमेल एड्रेस नहीं दिया जाता है तो भी आप कोई भी ईमेल एड्रेस यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ये ध्यान रखना है, कई चीज़ें कभी-कभी कोई एग्जामिनर क्या है डायरेक्ट क्वेश्चन दे देता है, उसमें कुछ भी डिटेल नहीं देता, तो डिटेल्स आप अपनी मर्जी से फिर यूज़ कर सकते हो, उसके लिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे। तो ये ईमेल आपको देखने को मिला, मैंने पांच इंपॉर्टेंट ईमेल्स आपको करा दिए हैं।
अब इसके आगे दूसरे क्वेश्चंस जो हैं उसकी वीडियो मैं बनाऊंगा, अब उनको देख लेना। सारे दो 2022 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो इस चैनल पे आपको मिल जाएंगे, उनको आप देखने के लिए अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, हमेशा नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी आपको। और जितने वीडियोज़ आपके बनाए गए हैं उनको पढ़ लिया तो आपके 50% नंबर के लिए तो वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, और अभी जो 10 से 5 दिन के अंदर जो वीडियो आपको मिलने वाले हैं वो 50 नंबर और कवर करेंगे, यानी कि 100 नंबर का पेपर का Solution मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ जो आपके बोर्ड में आने वाले हैं क्वेश्चन। तो आशा करता हूँ इन वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिलेगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपके एग्जाम्स के लिए बेस्ट ऑफ लक। आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो किसी भी, अ, म, अ, वीडियो को पॉज करके जिस जिस पेज का आपको स्क्रीनशॉट लेना है उसको ले सकते हैं, या फिर पॉज करके आप पूरे लेटर को लिख सकते हैं, हिंदी में भी इंग्लिश में भी, ताकि आपको याद करने की आवश्यकता जो है ना रहे। आप लिखेंगे तो ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएगा। एक बार आप इसको लिखेंगे गारंटीड है आपको याद हो जाएगा, ठीक है। और हिंदी में भी लिख लें ताकि आपको उसकी हिंदी वर्जन आपको समझ में आ पाए, और स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। Thank you very much, have a good day, best of luck for your examination.